अब यहां तक आ ही गए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे दिएगे बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक नमस्कार दोस्तों मेरे नाम है दरपन और आप देख रहें अबिन 24 नूज दोस्तों को बता दे इस दुनिया में सबसे पवित रिष्टों में पती-पत्नी का रिष्टा भी माना जाता है लेकिन ऐसे में जो आज एक ऐसा मामला सामने जिसमें पती ने अपनी पत्नी को जो है मार दिया है और आपको बता दें जो मामला है यमना नगर का बताया जा रहा है जिसके अंदर मुस्लिम परिवार की लड़की बली चड़ जाती है यानि उसे उसके पती ने मार दिया लेकिन पूरा मामला क्या है उनके भाई हमारे साथ में हैं लेकिन उसे बात करने की कोशिश भी करेंगे और लोगों से कहेंगे इस खबर को शेयर करें ऐसे कई मामले सामने आते हैं जिसमें पती जो है अपनी पत्ने को मार देते हैं लेकिन क्या कुछ कारण रहते हैं यही आज जो हैं यहाँ पर पता करन पतनी को कैसे मारा है उसने अपने पतनी को कैसे मारा है उसने इसके जानकारी नहीं लग पा रही है तो यह कैसे पता लगा कि जो है उसके पती नहीं उसे घंगारी ही जो गभी को दार टना उन्हों नभी को मौना के जिर्ड़ा नहीं रहे के लाइफ नद mi Don पुलिस ने उसे फिलाल क्या अरेस्ट किया हुगा है उसका पेसक पती उसका तो यहां आपको बता दें कि यहां पर इंकी जो बहन है उन्हें जो है मच्रिया उसमें लेकर आए हैं दफना दिया था उन्हें बाद में निकाला गया क्योंकि यहां पर जो है इन्हें जानकारी निशान भी मिले हैं और यहां पर पुलिस ने उसे पती को फिलाल हिरासत ने लिया हुआ है और ऐसे में यहां पर फिलाल आप देख सकते हैं कि कैसे पतनी है यानि कि उसके पती ने इस बात को कबूला भी है जो कि उनके भाई जो है फिलाल बता रहे हैं कि उनने इस बात को कबूला है कि मारा है लेकिन कैसे मारा है इसकी कोई भी जानकारी जो है अभी तक नहीं मिल पा रही है लेकिन यहां पर आप मामला समझ सकते हैं कि ऐसे कितने सारे जाने जो केस हैं रोज के हम देखने को मिलते ह पति पत्तनी जो है यानि की जो पत्ति के द्वारा मारी जाती लड़ाई happening को नो करते हैं क्याड कोई उते थे उनके बीच में आपस में जिसको लेकर जो हैं इस है सामने आया आपके पैसे ठाल visão बॉबाद करे पिछ्टरे ते लिके लिए ले two lick उनना तो काम करता सारा दिन से लड़ना मरना और देज करता क्या है अब कभी जाता है यारा मशीन मुसीन पर काम करने लिए नशे करके समय करने वाला पती कैसा होता है यहां पर और भी लोग हैं सर्फ क्या नाम है आपका यहां पर यहां पर दो बच्ची है अब साधी के बाद उसको मारने पीटने लगा दैज के लिए उनको उकसाने लगा बही मुझे पैसे लाके दो मुझे कोई काम करना है काम दंदे नहीं है बही गरीब आद भी मीडियम क्लास आज के टेम में जो है खाने पीने के तो वैसे लाले हो रहे हैं बही कहां से लागे देंगे उन्होंने फिर पहले भी विचारोड ने अपना समझा वुजा के उसको समझा भाई तेरा दुबारा यह घर बसा है इसको अपना बसा के रख ऐसे काम मत कर तो चलो रुक जाता था फिर मारी पिटाई क पहले भी उसको एक डेर लाग रुपे इन्होंने उधार लेके दिए कुछ भी आच पर लेके दिए चलो भाई वह है अभी इस से फिर दस दिन पहले वह कहने लेगे मुझे जारुपे की जो रहत है मुझे वह लाके दे फिर भी उन्होंने विचारोड़ने कठे करके कुछ में बाइब करके उसको चल बहुति जारुपे दि अब रात मेलकुर ठीक ठाकोई दिक्कत नहीं सबसे ममी पापा से मिलके अपना रात को सोई सुबह उतके बोलते हैं कैसे होगी रात से बिलकुल रात को आच बजए 9-10 बज़े सब इस बैठे हैं बात कर रहे हैं बहुर र तो जवाज कर द Aprèsसा ऐसा के दूपधिए हैं उच्हानका है? जैसा उसको दफना दिया, नहला दिला के दफना दिया हमारी हां जैसा लेड़ीस मरती है तो उसको लेड़ीस दफना नहलाती है इसको जैसे समरता डिया चेarta दरी हम नहला के नहला, नहेलाते हुए उन्होंने तبताया नहीं अगले दिन दूसे दिन बताया उन्होंने अधाया लगी थैको सब लोग कट्टे हो जाते हैं थैसी हुशन the only GUY कठ्थ्य हो जाते हैं तो ऐसे हो नहीं से पूछा भी हम शक लगए है कि इसके साथ इसकी हत्या हुए है तो उसके बहन बाई लड़के एलगए के लड़केशल माभाप और लड़का बत्ते मिजी करने लगा हमारी बेटी ठीक थीक ठाक सहीं सलामत तो उसको उसने कहा कहने लगे हम यह नहीं है जो तुम्हें करना है तुम कर लो हमने नहीं मारी अपना मरी है जैसा शक होए फिर जादे वह अवर होगे मतलब उल्टा चोर को तवाल को डांटे जैसा वह बात होगी एक तो हमारी लड़की चली गई उपर से हमारे उपर ही मतलब लड़ाई जगड़ा करने लगी गारी गलोच करने लगे उसके परिवार के लोग और वो लोग फिर हमने परशासन से गोहार लगाई हम परशासन से मिले वहां पर हमने परशासन के सामने ऐसे सारी बात रखी परशासन ने का परशासन ने हमारी बहुत हेल्प की जितनी हमें उम्मीद थी जम्नानगर की पुलिस ने जितनी हमें उम्मीद थी उससे कहीं गुना ज्यादा हमारी हेल्प की तभी उन्होंने अपनी टीम बेजी उसको निकलवाया, कबूर खुदवाई, कबूर खुदवाने के बाद उसकी डैट बोड़ी निकाली, पोस्ट मास्टम के लिए फिर जम्ना नगर से उन्हों का यहां पर नहीं होगा, कलपना मेडिकल चावला में होगा, फिर उन्होंने करनाल किया, पुलिस की टीम यहां तक आग जी कहने लगे हा मैंने मंदरतो च्याए, भूइन क किया इसका, अब वो यह नहीं बता रहा हो कैसे मैं किया, और उसκεktion की लालच में है, लड़की का, जो जो नहीं के ही लालच में मारी गई, हम नही चाहते है कि आप गरीब आद मीडियum कلاस का आदमी है साब, आज के करते हैं औरहे हम नहीं जाते हैं उसने एक बार दिखा सकते हैं कि जिनने जो है उसके पती ने ये मान भी लिया है कि उसने मारा है लेकिन कैसे मारा है इसके बारे में कोई भी जो जानकारी है वो अभी तक वो नहीं दे पा रहा है और सबसे बड़ी बात है कि कबर खुदवा कर जो है यहां पर जो है जिन वापिस खुदवा कर आप समझ सकते हैं कि उसे निकाल कर फिर जो निकाला गया तब पुलिस प्रिशासन से अपील की गई परिवार की तरफ से और उसके बाद पती ने यह मान लिया कि उसने मारा है लेकिन कैसे मारा यह भी तक नहीं पता है और प्रिशासन से अपील करेंगे कि जो है सकसरकारवाई होनी चाहिए और उसके अंदर पता लगाना जुरूरी है कि आखेर मारा कैसे क्योंकि यहाँ पर सिर पर सूव रतों चोटके निशान जो थे कह चोट निशान थोड़े क्या चोट के निशान को गहरे चोट के निशान थे तो यहां पर लोगों से फिल इस खबर को जितना हो सके शेर जरूर करें और फिलहाल जो है यह मामला जो है अभी तक जो है दूरा है क्योंकि जब तक पता नहीं चल पाता लेकिन तफ्दीश के अंदर जो है वो पता लगेगा और जो है जब पूछता होगी उसके पती से कोई और अपील करना चाहेंगे है परशासन जाए कि हमती परशासन अपील करते हैंकि जो मेंडियम किलास क गरważ की अपनी बची की शादी पता नहीं कैसेख करता है और बात विसकंबर को जितना हो सके शेर जरूर करे और फिरसे चुड़ेंगth 24 की ओपर तब तक के लिए जाए